दोस्तों, मारुति सुजुकी की नई Swift एक बार फिर से चर्चा में है, क्योंकि नई रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी नेक्स्ट जनरेशन Swift को अगले साल भारत में लॉन्च करेगी। और आज इस वीडियो में हम आपको इसी नेक्स्ट जेन Swift के बारे में डिटेल में बताएंगे, जिसमें आपको एडास फीचर्स मिलने वाला है। लेकिन हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लक्ष्मी माता उन सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना जिन्होंने इस वीडियो को लाइक किया है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। तो चलिए अब वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जनरेशन Swift मौजूदा मॉडल की तुलना में ज़्यादा अट्रैक्टिव और दमदार इंजन से लैस होगा। इतना ही नहीं, इसे हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ लॉन्च किया जाएगा। ये भी माना जा रहा है कि इस हैचबैक को एडास फीचर्स के साथ लाने की तैयारी कर चुकी है। Swift स्पोर्ट्स को एडास फीचर्स के साथ टेस्टिंग करते देखा गया है। अभी महिंद्रा, टोयोटा, MG, Hyundai के महंगे मॉडल में एडास फीचर्स मिल रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो नई Swift हार्टटेक प्लेटफॉर्म के मॉडिफाइड वर्जन पर बेस्ड होगी। ग्लोबल मार्केट में सुजुकी ने इसमें 1.4 लीटर टर्बो पेट्रोल ऑप्शन या एक हाइब्रिड पावर ट्रेन से लैस करने की संभावना है। अब सुजुकी ने टेक्नोलॉजी शेयर के लिए टोयोटा के साथ पार्टनरशिप की है। हालांकि भारत में लॉन्च होने वाली न्यू Swift में थर्ड जनरेशन का 1.2 लीटर K12 4 cylinder engine मिलने की संभावना है, जिसमें डुअल जेट और डुअल VVT technology दी है। ये इंजन आपको 89 bhp की पावर और 130 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करके देता है। अगर कुछ फीचर्स की बात करें तो न्यू Swift में 360 डिग्री पार्किंग कैमरा और 9 इंच का smart play pro plus touchscreen infotainment system मिल सकता है। बेहतरीन म्यूजिक के लिए आर्कमाइज के सराउंड सिस्टम मिलने की उम्मीद है। इसमें एसी वेंट्स को फिर से डिज़ाइन किया जा सकता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी नया डिज़ाइन का मिलने की उम्मीद है। अगर सेफ्टी पर्पस की बात करें तो सेफ्टी के लिए इसमें 6 एयरबैग मिल सकते हैं। इसके अलावा इसमें cruise control, safety belt reminder, speed alert, back camera, reverse parking sensor जैसे सेफ्टी फीचर्स भी दिए जाएंगे। अगर इस कार में एडास की फीचर्स दिए जाते हैं तो एडास में आपको adaptive cruise control, anti lock braking system, traction control, आगे कोई गाड़ी आने वाली टक्कर होने से पहले वार्निंग, ट्रैफिक सिग्नल पहचान और लेन डिपार्चर वार्निंग शामिल है। ये एडास सिस्टम कार में लगे कैमरे और सेंसर की मदद से काम करता है। तो नई जनरेशन वाली Swift के बारे में आपका ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।